नमस्कार किसान भाइयों, आज हम आपको ऐसे किसान से मिलवाने वाले हैं जो जैविक खेती के दम पर पपीता, सब्जी, गेहूँ व रिजका का उत्पादन करता है। जो लोग कहते हैं कि जैविक खेती से उत्पादन कम होता है, रासायनिक खाद के बजाय अगर करें तो आज हम फेस टू फेस आपसे किसान से रूबरू कराने वाले हैं। ये किसान, आपका नाम बताओ।
नमस्कार साहब, मेरा नाम भैरूलाल गुजर, गाँव बालोटाई खेड़ी, तहसील राशमी, जिला चित्तौड़गढ़।
डिकम्पोजर केवल एक अभी जैविक प्रक्रिया में इन्होंने वेस्ट डिकम्पोजर बना रखा है और इस वेस्ट एक बार दिखाना वेस्ट डिकम्पोजर, हिलाओ एक बार।
शुरुआत।
ये वेस्ट डिकम्पोजर है और केवल इन्होंने जैविक खेती में अभी वेस्ट डिकम्पोजर बना है और इसके दम पर इन्होंने इसका छिड़काव भी करते हैं, इससे कीटनाशी भी कंट्रोल होता है और इससे यूरिया डीएपी की भी ज़रूरत नहीं होती। इसको इन्होंने पाँच से सात दिनों में, सात से दस दिन में तैयार किया है। अब इन्हें से हम पूछते हैं कि इन्होंने क्या इसमें फ़ायदा है या कुछ नुकसान है। जो बोलते हैं कि नहीं जैविक खेती से कुछ नहीं होता है। आपको क्या लगा भेरूलाल जी कि इससे कुछ फ़ायदा होगा?
सबसे बढ़िया फ़ायदा मैंने कहा इसी में लगा। मैंने बहुत पैसा केमिकल में बहुत लगाया, कुछ फ़ायदा नहीं मिला। फिर ऐसे यूट्यूब देख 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 के मैंने मंगाया कल्चर और कल्चर से बनाया और बहुत बढ़िया फ़ायदा।
जी।
आप देख तो सब फ़सल में बढ़िया फ़ायदा और जैविक और बढ़िया फ़सल है और खाने में भी स्वाद है एकदम।
तो आपको दिखाते हैं अलग अलग चीज़ की, जैसे बैंगन लगा रखे हैं इन्होंने, सब्जी पपीता लगा रखा है।
तो
और सबसे बड़ा फ़ायदा जो ये खुद बताना चाहते हैं, इनको बोला कि पपीता में सब जो ज़्यादा सर्दी की वजह से पाला है और सभी के गांव में हमने भी देखा है कि पपीता पूरे सूख गए, लेकिन इन्होंने वेस्ट डिकम्पोजर के प्रयोग से इन्होंने पपीता भी आपको दिखाएंगे।
पाले से चली गई
पपीता के बारे में
पपीता सब एक भी पत्ता पीला नहीं पड़ा, काला नहीं, सूखा नहीं है, जैसे कि जैसे है, बिल्कुल नहीं गया।
एक बार इधर दिखाओ पपीता,
घुमा के दिखाओ,
ये देखो इधर। हम आपको फील्ड विजिट कराते हैं इनके साथ में।
आगे है जो दिखा आगे। गेहूँ है, गेहूँ की खेती बिल्कुल ही इसमें
ये पपीता है और ये रिज इधर अब आपको दिखाते हैं हम गेहूं।
बड़ा गेहूँ नहीं होगा। पचास पचास कली है एक एक पौधे में पचास
इन्होंने ये गेहूं जो आप देख रहे हैं, बोलते हैं कि इस ज़माने में, इस टाइम में जो डीएपी और यूरिया की किल्लत को देखते हुए इन्होंने वेस्ट डिकम्पोजर का प्रयोग किया।
और घर का
इसमें न तो इन्होंने एसएसपी डाला, न डीएपी डाला, न यूरिया डाला और केवल वेस्ट डिकम्पोजर जो पानी के साथ भी दिया और इसका छिड़काव भी किया। और ये आप खुद रूबरू देख सकते हैं कि इससे जो हरी, मतलब इसमें यूरिया नहीं डाला फिर भी इतनी हरी अवस्था है। जो कहते हैं कि यूरिया के बिना गेहूं नहीं हो सकता, इन्होंने आपके सामने करके दिखाया और ये सामने है कि इतने अच्छी लंबी लंबी बालें और ये बीज थैली का नहीं है, केवल देसी बीज है, फिर भी इतना अच्छा है। अगर ये बीज थैली का होता तो और भी अच्छा गेहूँ हो सकता था।
तोड़ तोड़ के ले गया, अभी छोटा है।
ये है पत्ता गोभी, इन्होंने वेस्ट डिकम्पोजर का प्रयोग करके इतना बड़ा इनका कहना है कि एक जो फल है लगभग कितने किलो का है?
डेढ़ दो डेढ़ दो किलो का फल आया है।
डेढ़ दो किलो का फल है जो रासायनिक खाद या किसी भी प्रकार के खाद से नहीं होता, केवल वेस्ट डिकम्पोजर। और अगर ये वेस्ट डिकम्पोजर के साथ में कीटनाशी इसी से बनाते, नीम धतूरा आकड़ा से बनाते तो और भी इनके अच्छा हो सकता है। इन्होंने अभी केवल छोटे क्षेत्र में, कम क्षेत्र में, एक बीघा खेत में ये जैविक खेती प्रयोग करके देखा है। अब अगर ये और मेहनत करेंगे तो अच्छे और पूरे बड़े क्षेत्र में इनके पास जितनी भी ज़मीनें हैं उसमें ये पूरा करके देखेंगे।
धीरे धीरे सीख रहे हैं।
इनका कहना है,
चने बिल्कुल पीले पड़ गए थे बरसात के कारण, नहीं बिल्कुल इस पर किया और वापस फूल फाल सब अपना अपना आप वापस आ गया।
चने दिखा दो।
पानी भर गया था अंदर पूरा अभी बरसात की मौसम से।
इनका कहना है कि ये चने पूरे बरसात के कारण पीले हो गए थे और वेस्ट डिकम्पोजर का प्रयोग करके इन्होंने चने में किया और वापस हरी अवस्था और अभी अच्छा फल भी आ रहा है। हो सकता है कि शुरू में आपको बेकार लगे ये, क्योंकि आप कंटिन्यू काम नहीं करते हो कि ये तो बेकार है, इतनी कैसे क्या करेंगे, लेकिन इनको खुद आप पूछ लो कि इसमें आपको क्या कुछ बेकार लग रही है।
बिल्कुल बेकार नहीं लगी। और जिस भी किसान भाई को जैविक खेती करनी, कल्चर चाहिए, हमारे पास आइए पालोटा खेड़ी में हम फ्री देंगे और सबको बताएँगे ऐसे करो।
धन्यवाद भेरूलाल जी कि आपने कल्चर फ्री में देने के और जानकारी और इतनी चाहिए तो आप इनसे भी बात कर सकते हैं। आपके मोबाइल नंबर बता दो
मेरा मोबाइल नंबर है तिरानवे बावन बहत्तर पचास अट्ठासी।
और किसी भी प्रकार की जानकारी इनसे चाहिए जो हमारा यूट्यूब चैनल है जीके KISAN GURUKUL, इसको अधिक से अधिक शेयर करें, सब्सक्राइब करें और हमारे contact number eight zero nine four one nine one four zero three कृषि प्रयोगशाला लालाराम कुमावत। ओके, धन्यवाद। अब आपको दिखा रहे हैं कि गोबर की जो रोड़ी इन्होंने वेस्ट डिकम्पोजर इसमें भी डाला और इसका प्रभाव आप खुद देख सकते हैं, इनके मुंह से सुनिए, हाथ में लो।
बिल्कुल ये ये देखो केचुआ खाद की तरह पूरी ये केचुआ खाद आता है ना, वैसे के वैसे हो गई। अभी तो ऊपर ऊपर डाला खाली।
वेस्ट डिकम्पोजर के प्रयोग से जो केंचुआ खाद पूरा बिल्कुल बारीक बारीक बनाते हैं वो थोड़ा सा डाला इन्होंने, इनके प्रयोग से केवल रोड़ी वेस्ट डिकम्पोजर के प्रयोग से हो सकती है। तो वेस्ट डिकम्पोजर आप किसी भी फसल में, किसी भी सब्जी में, किसी भी प्रकार के फल पौधे में, किसी में भी इसका यूज करो। इसका यूज करने का तरीका और बनाने का तरीका बिल्कुल आसान है। ये देखो खुद आप देख सकते हो, बिल्कुल
अभी तो नया गोबर है जो तो अभी का नया,
अभी थोड़े दिनों में गोबर डाले और इतना बारीक जैसे केचुआ काट के निकाल रहे वैसा गोबर हो गया।
अंदर तो बहुत बारीक हो।
ओके, धन्यवाद।